चलो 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 इस्तिमागा चलते हैं आईए दोस्तों आज हमारे सहर माले गाउं के अंदर 15-16 डिसंबर 2022 बरोज जुम्राज जुमा दो दिन का नासिक जिला उमूमे इस्तिमागा के तालुक से कुछ अपडेट लेते हैं और देखते हैं कि अब तक कितना काम हुआ और कितना काम बाकी है और कितना काम जारी और शारी है और वक्त तो कितना है और कितने वक्तों में कितना काम करना है आज हमारे माले गाउं शहर के अंदर जो इस्तिमागा के अंदर काम हो रहा है उसकी कुछ तश्वीरे मंजरे आम पर आपको दिखाई दे रही है यह इस्तिमा का मालेगाँ शहर जिला नाशिक का अमूमी इस्तिमा है 15-16 डिसंबर 2022 बरोज जुम्राज जुम्मा को होने वाला है इस तरीके से हम हर इस्तिमे की तालुक से अपडेट हमारे चैनल से दिखाते है और हर इस्तिमे के तालुक से नई और पुरानी अपडेट देते रहते है हमारा न्यू चैनल जो है तबलिग जमाज से जुटा हुआ है लेकिन हम किसी भी किसमों की दिलाजारी करने के लिए कोई भी वीडियो में कोई ऐसी बयान वाजी नहीं करते जिसके बिना पर किसी की दिलाजारी हो यह बात को मैं इसलिए कर रहा हूँ इस बात को इसलिए साफ कर रहा हूँ कि हम इस वेडियो को सिर्फ वो न्यूज की हद तक दिखाते हैं, किसी के कहने पर या किसी के बोलने पर नहीं दिखाते हैं, यह हम अपनी मर्जी से न्यूज चैनल के तरजों पर दिखाते हैं, किसी के कहने और किसी बोलने पर नहीं दिखाते हैं, आईए दोस्तों, आज माल जिस जानकारी में वो माहिर रहता है जिस फ Maintenant में वो माहिर रहता है उस फिल्डो का वो काम करता है फिल वक्त तो मंजरे आम पर आपको वीडियो जो दीक रहा है ये इस जगा पर पार्किन जोन बनने वाला है पार्किन का काम होने वाला है जो बैरुन शेर से टू विलर, थिरी विलर, फॉर विलर, सवारिया इस तेमा कहा के लिए आएंगी उनके लिए उनको खड़ा करने के लिए पार्किन जोन का इंतिसाम किया जा रहा है ये पार्किन जोन के अंदर अगर देखा जाए दोस्तों तो जगे जो है तो बहुत अच्छी खासी बड़ी है अगर हुमा वक्त तो हजारों की तेदात में गाड़िया आ भी जाएंगी तो इंशालला तकलीब ना होगी और ये मैदान जो है इसमें कीमा औगेरा रहेंगा और मैदान के अंदर जो जिस तरीके से साफ सपाई का काम जारी हो शारी है इंशालला बहुत जल्द काम जो है तो मकमल होंगा और कीमे का काम भी शुरू कर दिये जाएगा देखने में यह आ रहा है कि जिसको जो वक्त मिल रहा है वो अपने वक्तों के मताबिक जो आकर काम कर रहा है और अपने तर्जों से काम करकर वापस रवाना हो जा रहा है जैसा के पीछे इस्तिमा का माले गाउन शहर के अंदर हुआ और उसके अंदर भी मालेगों सहर के सहरियान तबलिक से जूटे तमाम सातियों ने काम किया और कुछ इलानिया कुछ खूपिया काम करकर अपना काम खत्म होने के बाद अपने रास्ते चल दिये ठीक इसी तरीके से इस बार भी मालेगों सहर के अंदर काम हो रहा है कुछ खूपिया और कुछ इलानिया दोस्तों आज देखने में आता है कि हर कोई चायता है कि वो सिर्फ अपना अजरो जो है अल्ला और अल्ला रबुलालमिन से ही ले सिर्फ अल्ला से अपना अजरो अजीम आसिल करने के बिना पर नेक नियती से यहां हर बंदा काम करता है और देखने में यह भी आता है कि मालेगाओं शैर के अंदर बहुत दिलजमी से काम होता है और इतराब के दियाद के लोग जो यहां पर आते है जैसे के मनमार, सटाना, देवला, कलवन, चरंदोड, लासल गाओं और भी दिगर जैसे नामपूर वगएरा वगएरा जो भी मालेगाओं शैर के अंदर दियाद आते है वहां के लोग भी यहां आकर बहुत दिलजमी से काम करते है और अलहमदुल्ला यह एक छोटा मुटा सा अबादत गाह बनाया गया है फिल वक्त तो इस इबादत गाह के अंदर नमाज वगएरा का नजम किया जाता है और नमाज भी बाकाइदा पांच वक्त तो होती है और तमाम साती जो है तो काम करने के बाद कुछ ठक जाते है तो कुछ आराम के लिए यहां जो है तो आ आ जाते है और फिर आराम करके फिर वापस से काम में लग जाते है हर कोई अपने तरीके से काम करता है जिसको जो काम में मौरत आसिल होती है वो अपना काम करते रहता है और खामुशी से काम करके अपने घर की तरफ रवाना हो जाता है कुछ लोग जो है तो वहां कयाम भी किये हुए है जो जागली का काम करते है चौकीदारी का काम करते है और देख रेक का काम करते है और कुछ उसमें जिम्मेदार भी है जो जिम्मेदारियों को निबाते हुए तमाम काम करने वालों को तरकीब देते है दोस्तों मनजरे आम पर जिस तरीके से मैदान दीख रहे है अच्छा खासा साफ हो चुका और कुछ बाकी है और उमीद है कि वक्त तो आने से पहले मकमल त्यारी हो जाएंगी और इंशालला देखने में ये आ रहा है कि जिस तरीके से काम धीरे धीरे हो रहा है लेकिन बहुत अच्छे तर्जों से हो रहा है और हम हमारे चैनल से जितनी भी अपडेट आज तक के इस्तिमगा के तालुक से दिये है हर अपडेट में उवल्ट आखिर एक नई बात आपके सामने आया की है इस अपडेट में आपको हम दिखाए है कि इस्तिमगा का कितना काम हुआ है और कितना बाकी है आने वाली अपडेट में हम ये भी दिखाएंगे कि कब तक ये काम मुकमल हो जाएंगा इसका टार्गेट लेकर चलते है कि आज हमारे माले गाउं में जितना दिन बचा है 15-16 तारीक को आने को ये तकरीबन 21 दिन याँ से बचा है 21 दिन में और क्या क्या काम होगा किस तर्जों से होगा इसकी भी अपडेट हम दिखाएंगे इसके इलावा भी हिंदुस्तान भर में जहां जहां भी इस्तिमागा होगा उसकी तारीके हम आपको सुर्कियों में दिखाएंगे इसके इलावा माले गाउं सहर से कितनी जमाते किस रुख जाने वाली है उसकी तफसील भी हम आपको दिखाएंगे दोस्तो हमारे इस चैनल पर जितनी भी वीडियो इस्तिमागा के तालुक से हमने लगाई है सब तब्लिक जमाज से जुटी हुई है अपडेट डी है हमने आप अगर तब्लिक जमाज से जुटे हो और हमारा वीडियो आप पसंद करते हो और आपको वीडियो हमारा चैनल पर दिखाई देता है तो इसे जरूर सेर करें ताकि हम हमारे हिंदुस्तान के या बैरून शैर के भी बैरून मौलिक के भी हर शैर के अंदर जो हमारे साथी काम करते है वो देखते है कि हिंदुस्तान में हमारे तबलिग जमात के साथी किस त और वैरून शेयर में रहे कर हमारे हिंदुस्तान की फिक्रों करते हैं सुक्रिया दोस्तों मेरा वीडियो पूरा देखने के लिए जाते जाते एक बात ये कहूँगा कि आप अगर हमारे चैनल पर नए हो तो इसे जरूर सब्क्राइब करना और अगर पुराने हो तो इसे लाइक और कमेंट जरूर करना और वीडियो में कुछ कमी बेसिक रह गई हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताना सुक्रिया अस्सलाम अलेकूम और रकमत अल्लाह और वरकात